दक्षिन बस्तर दंतेवाडा के जंगलों में CRPF और नकसलियों के बीच फाइरिंग हुई है इस फाइरिंग में एक जवान के शहीद होने की खबरे आ रही हैं वहीं पांच जवान घायल बताय जा रहे हैं फाइरिंग की खबरें पुस्ट हैं लेकिन जवान के शहीद होने की खबरें फिलाल प्रशासनिक स्तोर पर अपुस्ट जानकारी मिली है कि CRPF ने गश्ट के दोरान जब फाइरिंग की इससे पहले ही नकसलियों ने फोर्स पर फाइरिंग कर दी थी इस फाइरिंग में पांच जवान घायल हुएं जबकि एक जवान के शहीद होने की खबर आ रही है शहीद जवान का नाम शशी कांतिवारी बताया जा रहा है पता चला है कि पुलिस की जवाबी फाइरिंग के बाद नकसली भाग खड़े हुए लेकिन अभी भी फोर्स जंगलों से लोटी नहीं है बिरो रिपोर्ट दे वोईसेस